नमस्कार अक्सर हम जब भी नए कपड़े खरीते हैं जैसे पैंट, शर्ट, बच्चों के कपड़े तो उसमें इस तरह की फॉर्म निकल कर आती है जिसे हम बेकार समझ कर फैंक देते हैं तो आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर करूंगी उसे देखने के बाल आज के बाल आप कभी भी इस फॉर्म को फैकेंगे नहीं क्योंकि इस फॉर्म के हम कई बड़िया बड़िया से यूज़ कर सकते हैं जिसमें से एक यूज़ मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले हम फॉर्म की लंबाई और सब्सक्राइब की नशायान अब सबसे पहले हम इसतरे से इंची टेप को रखेंगे अंदर की तरफ वह ऊपे निशान लगाएंगे इस निशान को हम इस तरह से सीधा खीच लेंगे और इसे इस से मिला लेंगे इसी तरह अब इस सेट भी इंची टेव रखेंगे, 1.5 इंच भी निसान लगाएंगे, यहाँ से नीची की तरब भी 1.5 इंच भी निसान लगाएंगे, इस निसान को इस तरह से नीची खीचेंगे, इस तरह से और यहाँ से इस निसान से इस तरह मिला लेंगे, यह देखे, चार तरब बना लिए हैं अब इन बॉक्स को हम कट कर लेंगे इन सब बॉक्स को भी हम कट कर लेंगे चारों बॉक्स हम ने कट कर लिए हैं अब इसी साइज के एक चैन लेनी है इसे नापेंगे, यह है 8 इंच, अब मैंने एक चैन ले लिए, यह देखिए, इसकी लैन्थ है 9 इंच, 1 इंच हमने एक्स्ट्रा लिया है, इसे हम बाद में कट कर लेंगे, अब देखिए, रनर को निकाल देंगे, एक साइड रखेंगे, चैन का एक सीरा लेंगे, सीधी साइ इस तरह रखेंगे, इसे भी और इसे भी यहां से यहां तक सिलाई लगाकर जोड लेंगे, देखिए, यहां से यहां तक सिलाई लगाकर हमने चैन को इस तरफ जोड दिया है, और यहां से यहां तक सिलाई लगाकर एक चैन का सीरा इस तरफ जोड दिया है, और देखिए, आप रहें एक ही तर्फ आप अब इससे देखिए कपड़े को नीचे के तरफ करेंगे इस तरह आम किनारे किनारे पर यहां अधानि एक सिलाई लगा लेंगे इससी तरह इसने कपड़े को भी नीचे के तरफ करेंगे इस तरह से और किनारे किनारे पर यहाँ से यहाँ तक इस में अब देखिये एक सिलाई हम यहाँ से यहाँ तक लगाईए है और एक सिलाई हम यहां से यहां तक लगाएंगे, देखिए, एक सिलाई हमने यहां से यहां तक लगाई है, अब दोनों सिलाई हैं मजबूत भी हो जाएं और साथी सलाई हम अच्छी से finishing भी आ जाएं, इसके लिए हम एक काम और करेंगे, किसी भी कपड़े की पट्टी ले ल अब एक सिलाय हम यहां से यहां तक लगाएंगे और इस तरह एक सिलाय हम यहां से यहां तक लगाएंगे देखिए पट्टी पर हमने यहां से यहां तक सिलाय लगाईए और इस तरह भी हमने यहां से यहां तक सिलाय लगाईए अब इसे इस तरह पल्टेंगे इस तरह से अब इस तरह से उसमें भी यहां से यहां तक सलाई लगा लेंगे देखे पट्टी को पर की तरह मोड़ते हैं हमने एक सलाई यहां से यहां तक लगाई है इस तरह एक सलाई हमने यहां से यहां तक लगाई है अब हम इसे एक सलाई रख लेंगे अब देखिए हम कपड़े की करेंगे इस तरह फोल्ड करेंगे और इस तरह फोल्ड करते वे पूरी पट्टी में स्लाई लगा लेंगे देखिए बैल्ट हमने तियार कर लिए अब इसे एक साइड रखेंगे इसे लेंगे पहले सीधा कर लेते हैं इस तरह कर लिया है अब देखिए इसे इस तरह पकड़े पकड़ेंगे इसे हल्का सा खोल लेंगे देखिए तयार होती है इस तरह से खीच लेंगे इसलिए मैं एक इंच एक इंच एक्स्टा चैन रखिए इसे लिकान लेंगे इसके वायर हमने इस तरह दाल दीए एक साइड से अब फिर से इसे ऐसे पकड़ेंगे चैन का हूक अब इसे इस तरफ डालेंगे अब वायर को पकड़ेंगे इस तरह से खीचेंगे अब एक्स्टा चैन को हम कट कर लेंगे अब इसे फिर से उल्टा करेंगे अराम से करना है चैन को हब ना निकल जाए अब हम बैल्ट लेंगे इसे इस तरह डालेंगे इसके अंदर इस तरह से एक सीरा लेंगे इसको बिल्कुल सेंटर में रखेंगे चैन के देखे चैन और बैल्ट का सेंटर बिल्कुल एक साथ होना चीए इस तरह से इस कॉर्णर को पकड़ेंगे इस तरह से इस तरह से और एक सिलाई हम यहां से यहां तक लगा लेंगे देखे हमने एक सिलाई यहां से यहां तक लगा कर बैल्ट को भी इसमें जोड लिया है अब हम बैल्ट को इस तरह सीधा करेंगे यहां से इसे पकड़ेंगे बाकी बैल्ट को हम इसके अंदर डाल देंगे इसे इस में बढ़नों से यहां से जोड़ दिया है यहां से चैन को फिल्द डाओ कम आएंगे बढ़नों से क्वायेंगी इस तरह आइब धू? यहां से यहां तक लगा लेंगे, इस तरह आप इस कॉर्णर को पकड़ेंगे, इस तरह और इसमें भी एक स्लाई यहां से यहां तक लगा लेंगे, देखिए चारों कॉर्णर हमने जोड लियें, यह देखिए, अब इस रखेंगे, अब देखिए कपड़ी की छोटी से पट् को भी फोल्ड कर लेंगे इस तरह से अब एक स्लाय हम यहां से यहां तक लगा लेंगे पट्टी को हमने स्लाय से यहां से यहां तक जोड दिया है अब इस तरह पल्टेंगे इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे इस तरह और फिर एक बार फोल्ड करके और इसमें यहां से यहा काफी मजबूत होती है और अच्छी फिनिशिंग भी आती है यह देखिए अब इससे सीधा कर लेंगे है यह देखिए अब इससे सीधा कर लिया है यह देखिए अब इससे सीधान कर लिया है यह दो हिए